मद्यप्रदेश के बुर्हानपूर के नेपानगर के नहरू स्टेडियम में लगे भगोडिया उत्सव मेला में पचास हजार से अधिक आदिवासी खंडवा, खरगोन, बढ़वानी से अपनी पारंपरिक वेश्भूशा में पहुँचे इस दोरान मेले में पारंपरिक लोगईत और भूलक की थाप पर आदिवासी समाज के लोग थे रखते हुए नजराए दरसे पुर्णिमा और पश्चिम निमाड का सबसे बड़ा आदिवासीं का भगोरिया उत्सव जो की होली के पहले मनाया जाता है आदिवासी समाज के लोग अलग-अलग अस्थानों और खेतों में जंगलों में जाकर रहते हैं और ये लोग खेती कर ये जंगल के फल, फूलो और पत्ते जमा कर अस्थानिय मार्केट में बेच कर अपना पालन पोशुन करते हैं इनका मुख्य रूप से मनाया जाने वाला रंगों का तेभार होली होता है आदिवासी लोग होली के पहले होली का डंडा लगाते हैं जिसे शेत्रिय भाषा में डंडा पुर्णिमा के नाम से भी जोना जाता है उस दिन से भगोर्य मेले की शुरुआत करते हैं इस दोरान आदिवासी समुदाई के लोग अपने हाश शेत्र में लगने वाले भगोडिय मेले में अपनी पारंपरिक वेश वूजा पहन कर पहुचते हैं क्योंकि ऐसा माना जाता है कि आदिवासी लोग दूर जंगल और खेतों में नहीं निवास करते हैं और वो अपने रिष्टेदारों से इसी मेले में मिलते जोते हैं खोली के पहले इनका भगोरिया पर बड़े ही धूम धाम से मनाया जाता है इसमें दूर दराज शेत्रों से जिस्मी की मद्यप्रदेश के खंडवा, खरगोन, बढ़वानी और जाबवा जिले से आदिवासी समाज के लोग पचास हजार से अधिक की संख्या में भगोरिय मेले में पहुच से इस दर्म्यान उन्होंने पारंपारिक वेशबूशा पहनी हुई थी वही लड़कियों और लड़के भी तरह-तरह के रंग बिरंगे अपने पारंपारी कपड़ें बहन कर नजर आए आपको पता दे आदिवासी समाज में होली तेवार को लेकर बड़ा ही विशेस महत्व है और इनका ये सबसे बड़ा तेवार होता है इसके तयारियां लगभग शेत्रिय भाषा में अगर हम कहें तो दांड़ा पुर्णिमा से शुरू हो जाती है और इसे दिन से भगोरिया पर्व के मेले की शुरुआत होती है आदिवासी समुदाई के लोग मेले में पहुँचते हैं और होली के पर्व को लेकर खूब खरिदारी भी करते हैं और मेले में एक दूसरे को रंग गुलाल उड़ा कर अपनी खुशी जाहिर करते हैं खोली पर्व की बधाई देते हैं, इस दोरान आदिवासी समुदाई के लोग अपने रिष्टेदारों से मिलते हैं और फिर लड़के-लड़की की शादी भी सी मेले में तै हो जाती है इस साल मध्यप्रदेश के बुर्हानपुर के नेपा नगर में भगोरिया मेले का आयूचय नहरो स्टेडियम पर जागरित कला केंदर नेपा नगर द्वारक किया गया है